इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Maulana Azad National Urdu University में पूछे गए polytechnic entrance test 2018 के solution with explanation in both language English and Hindi. बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें उर्दू लैंग्वेज की प्रॉब्लम रहती है, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी क्योंकि यहाँ पे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उर्दू लैंग्वेज को हिंदी एंड इंग्लिश में ट्रांसलेट करके, साथ साथ आपको सॉल्विंग ट्रिक भी बताएंगे एंड एक्स्ट्रा पॉइंट भी बताएंगे। हमने 2020 के फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स के सॉल्यूशन अपलोड कर रखे हैं विथ एक्सप्लेनेशन, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। तो चलिए क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है मैथमेटिक्स के हैं। अगर x square plus two x minus fifteen को एक्स माइनस दो से तकसीम किया जाए तो बाकी डैश है। तकसीम कहते हैं डिवाइड देना, बाकी कहते हैं रिमाइंडर यानी शेषफल। X square plus two x minus fifteen को एक्स माइनस टू से हमें डिवाइड देना है यानी भाग देना है, तो हमें बताना है शेषफल यानी रिमाइंडर क्या बचेगा। तो इसके दो तरीके करने के हैं। पहला मेथड है डायरेक्ट वैल्यू पुट कर देंगे तो आपका रिमाइंडर आ जाएगा। दूसरा है लॉन्ग डिवीज़न मेथड, मगर वो नहीं करेंगे, आपका टाइम कंज्यूम हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे, x minus two equal to zero, x equal to two put करेंगे। तो जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे हम टू पुट करेंगे, तो टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, plus two into two four हो जाएगा, माइनस फिफ्टीन कितना आ जाएगा, eight minus fifteen minus seven आ जाएगा। तो आपका ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है अगर f x equal to x plus two और g x equal to x square minus x minus two हो तब हमें इसका वैल्यू निकालना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे g one g two g three यानी जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ वहाँ पे क्या रखेंगे, वन रखेंगे, फिर टू रखेंगे, फिर थ्री रखेंगे, आपको वैल्यू आ जाएगा g one g two and g three का। पहले यहाँ पे हम जी वन निकाल लें, जी वन कितना आ जाएगा, वन रखेंगे एक्स के जगह पे, वन का square one minus one zero हो जाएगा, तो माइनस टू आएगा। फिर जी टू यानी जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे टू रखेंगे, टू का स्क्वायर फोर माइनस टू यानी फोर माइनस टू टू आएगा, फिर माइनस टू है, टू माइनस टू ज़ीरो आ जाएगा। फिर हमें जी थ्री निकालना है, यानी जहाँ पे एक्स है वहाँ पे थ्री रखेंगे, तो जी थ्री कितना हो जाएगा, थ्री का square nine minus three six minus two four आ जाएगा। फिर हमें क्या निकालना है, एफ माइनस फोर, जहाँ पे एक्स है वहाँ पे क्या रखेंगे, माइनस फोर, तो माइनस फोर प्लस टू कितना हो जाएगा, माइनस टू। फिर एफ माइनस टू निकालना है, जहाँ पे एक्स है वहाँ पे माइनस टू रखेंगे, minus two plus two zero हो जाएगा। फिर एफ टू निकालना है तो क्या करेंगे, जहाँ पे एक्स है वहाँ पे टू पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू प्लस टू फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे G one G two G three का और उसको ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा, यानी minus two plus zero plus four by, अब यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे एफ का कितना हो जाएगा, minus two plus zero plus four. ये देख रहे हैं न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर सेम है तो कट के क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, यहाँ पे सम पूछा है, sum of square of first n natural number, यानी प्रथम प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल आप जानते होंगे, n into n plus one two n plus one by six, B option होगा। नेक्स्ट है, ये कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है, क्लास इलेवेंथ में आप पढ़े होंगे। सेवन सी फोर की कदर है, यानी इसका वैल्यू निकालना है। तो इसका एक फार्मूला होता है एन सी आर का, n factorial by n minus r factorial into r factorial. अगर आपको फैक्टोरियल का कॉन्सेप्ट जानना है तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फैक्टोरियल का कॉन्सेप्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे एन क्या है, सेवन है, आर क्या है, फोर है। तो इस फार्मूले पे हम पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, seven factorial by seven minus r, यानी सेवन माइनस फोर फैक्टोरियल यानी three factorial into r factorial यानी फोर फैक्टोरियल। अब फैक्टोरियल को कैसे हम ब्रेक करते हैं, इसको क्या लिखते हैं, प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखते हैं, डिक्रीजिंग ऑर्डर में अप टू वन तक। तो इसको क्या लिखेंगे, seven into six into five into four factorial तक ही रहने देते हैं, क्योंकि नीचे भी फोर फैक्टोरियल है, कैंसिल आउट हो जाएगा। थ्री फैक्टोरियल को हम फैक्टर कर लेंगे, Three into two into one, यहाँ पे फोर फैक्टोरियल है, ये इससे ये कैंसिल हो जाएगा, थ्री टू या सिक्स, इससे सिक्स कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो ऑप्शन ए होगा करेक्ट। इसको सॉल्व करने का एक और शॉर्ट ट्रिक है जो हमने ऑलरेडी वीडियो में बता रखा है, आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे वहाँ आपको मिल जाएगा। फिफ्थ है, अगर mod of nine minus three x equal to six हो तब एक्स की कदर मालूम कीजिए, यानी एक्स का हमें मैग्नीट्यूड निकालना है। तो मॉड का कॉन्सेप्ट है, इनपुट आपको निगेटिव भी लेना है पॉजिटिव भी लेना है, क्योंकि आउटपुट दोनों केस में आपका पॉजिटिव आएगा। तो इनपुट यहाँ पे हम एक निगेटिव लेंगे एक पॉजिटिव लेंगे। पॉजिटिव में लेते हैं तो क्या आ जाएगा, सेम इक्वेशन आएगा, nine minus three x equal to six, तो थ्री एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, यहाँ से एक्स इक्वल टू वन आ जाएगा। फिर यहाँ पे इनपुट हम निगेटिव साइन के साथ लेंगे, तो निगेटिव लेंगे तो क्या हो जाएगा, minus nine plus three x equal to six, तो यहाँ से थ्री एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्स प्लस नाइन यानी फिफ्टीन, तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू वन होगा या फाइव होगा, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट है, अब ये सिमिलर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री जैसा, वहाँ पे स्क्वायर था, यहाँ पे क्या है, स्क्वायर नहीं है। तो आप पढ़े होंगे sum of n natural number क्या होता है, n into n plus one by two, यानी प्रथम प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होता है, n into n plus one by two. तो यहाँ पे एन के जगह पे क्या है, हंड्रेड है, तो क्या हो जाएगा, hundred into hundred plus one by two, two से कैंसिल हो जाएगा, फिफ्टी आएगा। ये कितना हो जाएगा, one hundred one into fifty क्या आ जाएगा, फाइव ज़ीरो फाइव ज़ीरो, यानी ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट है, अगर ए इक्वल टू एट यानी फर्स्ट टर्म दिया हुआ है और d equal to minus one यानी कॉमन डिफरेंस माइनस वन हो तब टी टेन निकालना है। तो यहाँ पे टेंथ टर्म निकालना है। तो जनरल टर्म का फार्मूला आप जानते होंगे, T N equal to A plus N minus one into D. तो हमें यहाँ पे टेंथ टर्म निकालना है, तो क्या हो जाएगा, एन के जगह पे टेन पुट करेंगे, ए आपका गिवन है eight plus ten minus one, ten minus one कितना हो जाएगा नाइन, डी कितना है minus one, nine into minus one, तो ये कितना हो जाएगा nine into minus one minus nine plus eight, माइनस वन हो जाएगा। तो यहाँ पे दसवां टर्म क्या आएगा, माइनस वन आएगा। डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है, यहाँ पे सीरीज गिवन है, हमें ये ब्लैंक्स बताना है क्या होगा। अगर इस पैटर्न को देखें तो यहाँ पे देख रहे हैं न्यूमरेटर में वन वन चल रहा है, डिनोमिनेटर में क्या चल रहा है, टू का पावर चल रहा है। तो हमें यहाँ पे बताना है यानी वन से पहले क्या होगा। तो आप अगर देखें यहाँ पे टू पे पावर वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे क्या रहा होगा, टू पे पावर ज़ीरो, इससे पहले क्या रहा होगा, टू पे पावर माइनस वन। टू पे पावर ज़ीरो का मतलब क्या हुआ, वन, वन बाई वन, वन आएगा। टू पे पावर माइनस वन का मतलब क्या है, ये जैसे ही न्यूमरेटर में जाएगा ये क्या हो जाएगा, टू पे पावर वन यानी टू हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी होगा। दूसरा मेथड है, ये जो सीरीज गिवन है जीपी में है यानी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में है। तो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में क्या होता है, कॉमन रेशियो सेम होता है। तो कॉमन रेशियो कैसे निकालेंगे, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड देंगे तो क्या आएगा आपका कॉमन रेशियो वन बाई टू आएगा। तो आपका कॉमन रेशियो हर जगह वन बाई टू आएगा। यहाँ पे भी वन बाई टू लाना है तो वन को हम किससे डिवाइड देंगे कि वन बाई टू आ जाए, तो यहाँ पे टू होगा तभी तो वन बाई टू आएगा, तो इसीलिए यहाँ पे टू आंसर होगा। नेक्स्ट है point A and point B को जोड़ने वाले ख़त यानी लाइन को वन इस टू टू निस्बत से यानी रेशियो से तकसीम करने वाला नुक्ता है। यानी point A and point B को जोड़ने वाले लाइन को one is to two ratio में डिवाइड करने वाले पॉइंट का नुक्ता यानी पॉइंट होता है, उसका कोऑर्डिनेट निकालना है। तो आप जानते होंगे ए बी क्या है, एक लाइन है जिसका कोऑर्डिनेट गिवन है। कोई यहाँ पे पॉइंट है एक्स वाई ले लेते हैं, वो डिवाइड कर रहा है one is to two ratio में इस लाइन को, तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट हमें निकालना है। तो आप सेक्शन फार्मूला पढ़े होंगे, क्या होता है, x equal to M X two plus N X one by M plus N. फिर वाई क्या हो जाएगा, M Y two plus N Y one by M plus N. ये पॉइंट ए एंड बी है, इसको हम मान लेते हैं एक्स वन वाई वन, इसको मान लेते हैं एक्स टू वाई टू, फिर इसको मान लेते हैं एम, इसको मान लेते हैं एन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन इंटू सिक्स यानी सिक्स, फिर एन इंटू एक्स वन यानी two into minus three minus six by M plus N यानी वन प्लस टू थ्री, ये एक्स का हो गया। वाई का क्या हो जाएगा, एम वाई टू यानी वन इंटू वन वन हो जाएगा, प्लस क्या है एन वाई वन यानी two minus three minus six, तो कितना हो जाएगा वन माइनस सिक्स बाई थ्री, तो ये आ जाएगा जीरो बाई थ्री, जीरो आ जाएगा। ये कितना आ जाएगा माइनस फाइव बाई थ्री, तो ये पॉइंट होगा जो लाइन ए बी को one is to two ratio में डिवाइड कर रहा है। तो यहाँ पे कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, अगर साइन यहाँ पे थीटा होगा, अगर sine theta equal to twelve by thirteen है तब टेन थीटा नहीं होगा, यहाँ पे नहीं पूछ रहा है। तो यहाँ पे देखें साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच होता है। तो इस ट्रायंगल को अगर, अगर इस ट्रायंगल को बनाए तो क्या हो जाएगा, थीटा यहाँ पे ये ले लेते हैं, तो इसके सामने का परपेंडिकुलर यानी ट्वेल्व, ये हाइपोटेनियस हो जाएगा थर्टीन, तो आप पाइथागोरस थ्योरम से निकालेंगे तो ये आपका फाइव आ जाएगा। तो यहाँ से टेन थीटा क्या आ जाएगा, पी बाई बी यानी ट्वेल्व बाई फाइव। तो यहाँ पे टेन थीटा क्या आ रहा है, ट्वेल्व बाई फाइव यानी ये होगा, बाकी ये तीनों नहीं होगा, यानी इस क्वेश्चन में कुछ मिसिंग है, तीनों ऑप्शन हो सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन देखिएगा, मेरे हिसाब से तो आंसर बी सी डी तीनों है। नेक्स्ट है इलेवन है, ten twenty thirty forty and fifty का औसत हिसाबिया निकालना है। औसत हिसाबिया होता है एवरेज कैलकुलेशन, यानी इसका एवरेज निकालना है। तो एवरेज निकालने के यहाँ पे दो मेथड है। अगर आपका गिवन नंबर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में हो यानी कॉमन डिफरेंस सेम हो तो आपका जो एवरेज होगा गिवन नंबर के जो मिडिल में नंबर होगा वो आपका एवरेज होगा। तो यहाँ पे गिवन नंबर में मिडिल नंबर क्या है, थर्टी है, थर्टी आपका क्या होगा, इसका एवरेज होगा, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। दूसरा मेथड क्या है, गिवन नंबर को ऐड कर देंगे और यहाँ पे जितने भी नंबर्स है उससे डिवाइड दे देंगे, तो क्या आ जाएगा, आपका एवरेज आ जाएगा। X square plus five x plus four equal to zero के रेशे हैं, रेशे कहते हैं रूट्स यानी शून्यक, तो इसका हमें रूट्स फाइंड करना है, तो इसको फैक्टर कर लेंगे, क्या हो जाएगा, मिडिल टर्म से x square plus four x plus x plus four equal to zero, यहाँ से एक्स कॉमन लेंगे, क्या हो जाएगा? एक्स प्लस फोर। यहाँ से वन कॉमन लेंगे, क्या हो जाएगा? एक्स प्लस फोर। तो यहाँ से दो फैक्टर मिलेंगे आपको, x plus one, x plus four. इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा माइनस वन और माइनस फोर, ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है one to ten, eleven to twenty and twenty one to thirty जमातें हैं, यानी क्लास दिया हुआ है, वर्ग जमात यानी क्लास वर्ग इलेवन टू ट्वेंटी की निचली हदें हैं, यानी निम्न सीमा, यानी यहाँ पे लोअर लिमिट पूछ रहा है क्लास इलेवन टू ट्वेंटी का, तो लोअर लिमिट क्या हो जाएगा? इलेवन, हायर लिमिट हो जाएगा ट्वेंटी, तो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है, इसको आप नाइन्टी माइनस थीटा करके भी सॉल्व कर सकते थे। नेक्स्ट है, अगर सेट ए यहाँ पे गिवन है, सेट बी भी गिवन है एंड सेट सी गिवन है, तब हमें वैल्यू निकालना है A minus B intersection C. तो ए माइनस बी निकालना है तो क्या करेंगे? Set A minus set B. Set A क्या है? One two three four five. Set B क्या है? Two three seven. Set B में जो कॉमन एलिमेंट है उसको क्या कर देंगे? रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पे टू थ्री को रिमूव कर देंगे, बाकी एलिमेंट जो बचे वन फोर फाइव आपका आ जाएगा ए माइनस बी, ये आया ए माइनस बी। फिर इसके साथ इंटरसेक्शन लेना है सी का, तो सी का सेट क्या है? वन फाइव थ्री। तो इंटरसेक्शन में आप जानते होंगे कॉमन एलिमेंट को निकालते हैं, वन फाइव कॉमन है आपका, तो क्या आ जाएगा? वन फाइव आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट है सिक्सटीन है, ख़त यानी line two x plus three y equal to twelve के एक्स और वाई महूरों पर यानी एक्सिस पर मकतुआ हैं। यहाँ पे मातू नहीं होगा, मकतुआ होगा, यहाँ पे काफ होगा। तो यहाँ पे लाइन गिवन है, इसका हमें एक्स एंड वाई एक्सिस पे इंटरसेप्ट्स फाइंड करने हैं। तो क्या हो जाएगा, इस लाइन को हम इंटरसेप्ट फॉर्म में चेंज करेंगे। कैसे करेंगे, जो यहाँ पे नंबर है उसको क्या करेंगे, डिवाइड दे देंगे। क्या हो जाएगा, टू एक्स बाई ट्वेल्व plus three y by twelve, फिर ट्वेल्व को ट्वेल्व में डिवाइड देंगे वन आ जाएगा। फिर इसको सिंप्लीफाई करेंगे कितना आ जाएगा, x by six plus y by four, three से फोर बार में कैंसिल होगा, इक्वल टू वन। तो एक्स का इंटरसेप्ट कितना आ गया सिक्स, वाई इंटरसेप्ट कितना आ गया फोर आ गया। तो यहाँ पे ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट है point one one by two ज़ेल के कौन से ख़त पर है, यानी कौन से लाइन पे है, यानी ये पॉइंट कौन से लाइन पे है। तो इस पॉइंट के वैल्यू को पुट करेंगे। यहाँ पे जो लाइन गिवन है, जो लाइन आपका सेटिस्फाई होगा वही आपका आंसर होगा। तो one one by two put करेंगे तो एक्स के जगह पे वन पुट करेंगे, वाई के जगह पे वन बाई टू। तो यहाँ पे अगर पुट करते हैं तो टू इंटू वन टू आएगा, इक्वल टू वाई कितना है वन बाई टू, तो ये दोनों इक्वल नहीं आ रहा है, ये नहीं होगा। अगर हम यहाँ पे पुट करें एक्स इक्वल टू वन है, यहाँ पे क्या है टू इंटू वाई कितना है वन बाई टू, तो two into one by two कितना आ जाएगा वन। तो ये देख रहे हैं दोनों इक्वल हो गया, वन इक्वल टू वन, तो आपका ये लाइन का इक्वेशन होगा, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट है sine two seventy degree plus theta का वैल्यू पूछ रहा है। टू सेवेंटी डिग्री में कुछ ऐड हो रहा है, यानी फोर्थ क्वाड्रेंट में जा रहा है। और फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है निगेटिव, तो आंसर तो निगेटिव के साथ आएगा। यहाँ पे टू सेवेंटी डिग्री क्या है, अगर इसको रेडियन में लिखे तो ये कितना हो जाएगा three pi by two plus theta. तो कभी भी आपका multiple of pi by two चल रहा हो तो उस केस में क्या होगा, जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होगा वो चेंज हो जाएगा, साइन का कॉस हो जाएगा, तो ये कॉस हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। अगर मल्टीपल ऑफ पाई रहता, जैसे one pi two pi three pi, तो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी चेंज नहीं होता, वही रहता, सिर्फ आपका निगेटिव पॉजिटिव ही चेंज होता। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी होगा। अगर इसका कॉन्सेप्ट डिटेल में समझना है तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा, वहां जाकर देख सकते हैं, और आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। नेक्स्ट है L equal to thirty, B equal to twelve and H equal to five हो तो हज्म मालूम करो। हज्म कहते हैं वॉल्यूम यानी आयतन। तो यहाँ पे आपको length, breadth and height given है, तो यहाँ पे क्या हो जाए volume L into B into H यानी five into twelve sixty, sixty into thirty. यहाँ पे यूनिट नहीं है तो यूनिट क्यूब हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है साइन 180 डिग्री का वैल्यू पूछ रहा है तो ज़ीरो होता है। नेक्स्ट है cosec square 63 degree minus cot square 63 degree, ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, क्योंकि फॉर्मूला होता है cosec square theta minus cot square theta equal to one, क्योंकि यहाँ पे क्या है, एंगल सेम है, इसीलिए आपका आंसर वन होगा। नेक्स्ट है x plus one by x to the power five के चौथे रुकुन की कद्र डैश है। रुकुन कहते हैं टर्म, तो इसके चौथे टर्म का हमें वैल्यू फाइंड करना है। तो इसको करने के दो मेथड है, पहला तो जनरल मेथड है, दूसरा क्या है, एक्सपेंशन मेथड। तो जनरल मेथड ये है, जनरल टर्म निकालने के लिए बाइनोमियल का T R plus one equal to क्या होता है, एन सी आर इंटू पहला टर्म जो होगा उस पर पावर हो जाएगा एन माइनस आर, फिर दूसरा टर्म जो होगा यहाँ पे वन बाई एक्स है, इस पे पावर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। यहाँ पे एन क्या है, जो आपका पावर है एन होगा, आर यहाँ पे क्या हो जाएगा, चौथा टर्म बोला है तो आर का वैल्यू हम एक कम लेंगे। यहाँ पे चौथा टर्म फाइंड करना है तो इसको हम लिखेंगे T three plus one equal to क्या हो जाएगा, एन कितना है, फाइव है, यहाँ से आर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, एक कम लेंगे। फिर एक्स एन माइनस आर यानी फाइव माइनस थ्री टू हो जाएगा, इंटू वन बाई एक्स पे पावर क्या हो जाएगा, आर, आर कितना है थ्री। अब इसको सॉल्व करेंगे। अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में इसका कॉन्सेप्ट बताया था, यहाँ पे हम डायरेक्ट कर रहे हैं। इसको कैसे करेंगे, five into four into three, जितने भी यहाँ पे नंबर है उतने टर्म तक हम फैक्टर करेंगे डिक्रीजिंग ऑर्डर में बाई थ्री फैक्टोरियल। इसको क्या लिख सकते हैं, three into two into one. यहाँ पे एक्स स्क्वायर से एक्स क्यूब को कैंसिल करेंगे तो आपका वन बाई एक्स बचेगा। फिर यहाँ पे देखिए थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, टू से टू बार में ये कैंसिल होगा, तो फाइव टू जा टेन इंटू वन बाई एक्स आपका आंसर होगा, यानी बी ऑप्शन होगा। अगर आपको इसको सॉल्व करने का दूसरा मेथड जानना है तो आप कमेंट करें, कमेंट के माध्यम से इसका सॉल्यूशन देंगे। नेक्स्ट है ए बी एंड सी से बनने वाले मुसल्लस का रकबा होगा, यानी ए बी सी तीन पॉइंट है, इससे मुसल्लस यानी ट्रायंगल बन रहा है, उसका हमें रकबा निकालना है यानी एरिया निकालना है। तो इसको करने के भी दो मेथड है, एक तो फॉर्मूले मेथड से, दूसरा क्या है, इसका ग्राफ प्लॉट करेंगे। तो आपके लिए इजी मेथड होगा ग्राफ प्लॉट करके इसको सॉल्व करना। तो इसको कैसे करेंगे, आप यहाँ ए पॉइंट देख रहे हैं ओरिजिन पे है, तो इसको ओरिजिन पे रखेंगे ए पॉइंट को, फिर बी पॉइंट एक्स एक्सिस पे है 4 यूनिट, यानी यहाँ पे 4 0 इसका कोऑर्डिनेट है। फिर सी पॉइंट कहाँ पे है, वाई एक्सिस पे है, कहीं यहाँ पे होगा, इसको सी पॉइंट कह रहे हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं ये यहाँ पे ये 4 यूनिट पे है, ये ओरिजिन से 6 यूनिट पे है। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया जिसका बेस 4 यूनिट है, हाइट कितना है 6 यूनिट। तो यहाँ पे एरिया निकालेंगे 1/2 बेस इंटू हाइट कितना हो जाएगा, 2 से कैंसिल करेंगे 2 बार में सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व यूनिट स्क्वायर हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है tan one eighty degree plus theta का वैल्यू पूछ रहा है। यहाँ पे पहले एंगल देखेंगे, यहाँ पे 180 डिग्री में कुछ ऐड हो रहा है, यानी एंगल कहाँ है, थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव होता है तो आपका आंसर पॉजिटिव आएगा। अब यहाँ पे देखना टेन होगा कि कॉट होगा, तो कभी भी यहाँ पे 180 डिग्री है यानी रेडियन में पाई, तो पाई का मल्टीपल चल रहा हो तो आपका क्या होगा, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो सेम रहेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टेन थीटा, ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है ये मैट्रिक्स का क्वेश्चन है क्लास ट्वेल्थ का। अगर इसका कॉन्सेप्ट आपको जानना है तो इस पर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ इसका वीडियो मिल जाएगा। यहाँ पे ए मैट्रिक्स दिया हुआ है तो ए स्क्वायर हमें फाइंड करना है। ए स्क्वायर फाइंड करने के लिए हम इसको लिख सकते हैं A square equal to A into A. तो मैट्रिक्स ए क्या है, 1 4 2 1। फिर इसी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे 1 4 2 1 से। तो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन आप समझ लीजिए, यहाँ पे इसको रो कहते हैं, इसको कॉलम कहते हैं। यहाँ पे दो रो है, दो कॉलम है, तो पहले रो को पहले कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, 1 into one one plus four into two eight. फिर इसी रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, 1 into four four plus four into one four. फिर ये सेकेंड रो है, इसको पहले कॉलम से करेंगे, 2 into one two plus one into two two.
फिर इसी रो को इस कॉलम से करेंगे, two into four eight plus one into one one, तो इसको ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, नाइन एट फोर नाइन, आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, अगर f of x equal to x square plus one और g x equal to two x हो तब फॉग टू निकालना है। ये कंपोजिट फंक्शन का क्वेश्चन है, ये आपको क्लास ट्वेल्थ में मिलेगा। ये निकालने से पहले हमें निकालना होगा f of g of x निकालना होगा। एफ ऑफ जी एक्स का मतलब क्या है, जहाँ पे एक्स है वहाँ पे हम क्या पुट करेंगे, जी एक्स पुट करेंगे। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जी एक्स पुट करेंगे, जी एक्स का होल स्क्वायर प्लस वन। अब जी एक्स क्या दिया हुआ है, टू एक्स, तो यहाँ पे टू एक्स रख देंगे, टू एक्स का square four x square plus one. अब ये क्या आ गया, फॉग एक्स आ गया। अब हमें फाइंड क्या करना है, फॉग टू, यानी एक्स जगह पे टू पुट करेंगे तो यहाँ भी टू पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर इंटू टू का स्क्वायर यानी four into four sixteen plus one seventeen हो जाएगा, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट है कॉस टू थीटा का वैल्यू यहाँ पे पूछ रहा है, तो कॉस टू थीटा का डायरेक्ट फार्मूला होता है cos square theta minus sine square theta. अगर सिर्फ कॉस के टर्म में पूछता तो आप क्या करते, साइन को चेंज कर लेते कॉस में, तो ये आ जाता two cos square theta minus one, ये कॉस के टर्म में हो गया। अगर साइन के टर्म में पूछता तो आप क्या करते, इसको कॉस को साइन में चेंज कर लेते, वन माइनस साइन स्क्वायर, तो क्या हो जाता one minus two sine square theta, ये साइन के फॉर्म में हो गया। अगर टेन के फॉर्म में पूछता फार्मूला कॉस टू थीटा का तो क्या हो जाता, one minus tan square theta by one plus tan square theta, तो ये टेन के फॉर्म में होगा फार्मूला कॉस टू थीटा का, तो ये याद रखिएगा, आपको हेल्प करेगा। नेक्स्ट है मुसल्लस यानी ट्रायंगल ए बी सी में अगर साइन थीटा होगा यहाँ पे equal to one by three है तब कॉस थीटा का वैल्यू क्या होगा। तो आप फार्मूले से डायरेक्ट निकाल सकते हैं, कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, root under one minus sine square theta. Sine का वैल्यू कितना है, one by three, one by three का स्क्वायर हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, root under one minus one by three का स्क्वायर नाइन। इसको सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा, nine minus one eight by nine, eight का रूट क्या आ जाएगा, टू रूट टू, नाइन का क्या आएगा थ्री। तो कॉस थीटा का वैल्यू क्या होगा, two root two by three, option D होगा। या आप ट्रायंगल बना के भी कर सकते थे। नेक्स्ट है, अगर point A one two, point B two three और पॉइंट सी थ्री टू हो तब मुसल्लस यानी ट्रायंगल ए बी सी का सेंट्रॉइड है। यानी यहाँ पे ट्रायंगल के थ्री वर्टिसेस दिए हुए हैं ए बी सी, ये ए है, बी है, सी है। हमें सेंट्रॉइड का कोऑर्डिनेट निकालना है। तो ट्रायंगल के सेंट्रॉइड का कोऑर्डिनेट क्या होता है, X one plus X two plus X three by three. X one क्या है इसको मान लेते हैं, फिर Y one X two Y two X three Y three. X equal to X के कोऑर्डिनेट को ऐड कर देंगे, बाई थ्री करेंगे तो three plus two five plus one six by three two आ जाएगा। वाई क्या आ जाएगा, वाई के कोऑर्डिनेट को ऐड कर देंगे, two plus three five, five plus two seven, seven by three हो जाएगा। यानी सेंट्रॉइड का कोऑर्डिनेट क्या आएगा, two comma seven by three, option A होगा। नेक्स्ट है, अगर ए सबसेट बी हो तब ए यूनियन बी होगा। ए सबसेट बी का मतलब क्या हुआ, ए जो होगा बी में इंक्लूड होगा, तो ए यूनियन बी क्या हो जाएगा, ए यूनियन बी का मतलब क्या है, जो कॉमन होगा वो भी निकालेंगे, जो कॉमन नहीं है वो भी लिखेंगे। तो बी के अंदर तो ऑलरेडी क्या आ रहा है, ए आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे गिवन है ए सबसेट है बी का, तो क्या हो जाएगा, ए यूनियन बी ए आ जाएगा, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट है data five six nine ten six twelve three six eleven ten and four का मॉड डैश है, यानी डेटा गिवन है, हमें इसका मॉड निकालना है। तो मॉड निकालने के लिए आप क्या करेंगे, गिवन नंबर में देखेंगे, गिवन नंबर में देखेंगे किसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, यानी किसकी बारंबारता ज़्यादा है। तो यहाँ पे सिक्स अगर देखेंगे तो थ्री टाइम्स है, तीन बार है।
टेन यहाँ पे टू टाइम्स है तो यहाँ पे सिक्स थ्री टाइम्स आ रहा है, यानी सबसे ज़्यादा बार, तो, तो सिक्स मॉड हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है two tan thirty degree by one plus tan square forty five degree का वैल्यू पूछ रहा है। तो टेन थर्टी डिग्री आप जानते होंगे वन बाई रूट थ्री, तो कितना हो जाएगा two into one by root three by one plus tan square forty five degree. Tan forty five degree क्या होता है वन, वन का square one, one plus one two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा one by root three. One by root three को क्या लिखते हैं टेन में, tan thirty degree, option C होगा। नेक्स्ट है cos twelve degree minus sine seventy eight degree. तो आप क्या करेंगे, किसी एक को चेंज कर ले। कॉस ट्वेल्व डिग्री को हम चेंज कर रहे हैं तो इसको लिख सकते हैं cos ninety degree minus seventy eight degree, क्योंकि यहाँ पे माइनस करने पे ट्वेल्व डिग्री आ जाएगा। यहाँ पे क्या है साइन सेवेंटी एट डिग्री, तो फॉर्मूला होता है cos ninety minus theta sine theta, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा sine seventy eight degree minus sine seventy eight degree, zero आ जाएगा, ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट है अगर ए एंड बी दो सेट्स हो तब ए इंटरसेक्शन बी निकालना है। तो ए इंटरसेक्शन बी निकालने में जो कॉमन एलिमेंट्स होंगे उसको निकालेंगे। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या हो जाएगा, इसमें कॉमन देख लीजिए कौन सा एलिमेंट है, टू कॉमन है टू होगा, फोर भी कॉमन है फोर होगा, सिक्स भी कॉमन है सिक्स होगा, यानी टू फोर सिक्स एलिमेंट होंगे ए इंटरसेक्शन बी का, टू फोर सिक्स, यानी ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है कसीर रुकनी। कसीर रुकनी कहते हैं मल्टीनोमियल या मल्टी मेंबर। ये दिया हुआ है three x cube minus five x square minus eleven x minus three के ज़ीरोज़ हैं, यानी यहाँ पे क्यूबिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है, इसके ज़ीरोज़ फाइंड करने हैं। तो आपको इसका शॉर्ट ट्रिक हम बताएंगे। पहले आपको क्या करना है, एक ज़ीरोज़ फाइंड करना है वैल्यू पुट करके, बाकी दो ज़ीरोज़ आप ट्रिक से सॉल्व करेंगे। तो क्यूबिक एक्सप्रेशन में जनरली पहला रूट जो मिलता है minus one one two three पे मिल जाता है। अगर यहाँ पे वन पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा, three into one three minus five minus eleven minus three, ये माइनस में आ जाएगा, ये नहीं होगा। माइनस वन अगर पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस वन का cube minus one into three minus three, minus one का square one into five minus five, Minus three minus five minus eight minus eleven, यहाँ पे प्लस इलेवन हो जाएगा, ज़ीरो आ रहा है, यानी x equal to minus one पे ज़ीरो आ रहा है, यानी इस क्यूबिक एक्सप्रेशन का जो फैक्टर होगा पहला होगा एक्स प्लस वन। अब हमें दूसरा तीसरा निकालना है तो उसके लिए क्या बनाएंगे, क्वाड्रेटिक बनाएंगे। तो क्वाड्रेटिक बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे थ्री लाना है तो थ्री एक्स स्क्वायर लिखेंगे। यहाँ पे कांस्टेंट क्या है, माइनस थ्री, तो यहाँ से मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, यहाँ पे प्लस वन है तो यहाँ पे माइनस थ्री हो जाएगा। फिर यहाँ पे कांस्टेंट टर्म लाना है एक्स का, कांस्टेंट टर्म लाने के लिए क्या करेंगे, इसको हम के मान लेते हैं। अब के को मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे जो कांस्टेंट है वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो के ही होगा। फिर यहाँ पे जो कांस्टेंट टर्म है इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री। और इसको इक्वेट करेंगे किससे, जो इसके एक्स का कोफिशिएंट है माइनस इलेवन, तो के इक्वल टू कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस एट आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे कांस्टेंट माने थे के, तो क्वाड्रेटिक क्या बन गया, three x square minus eight x minus three. तो इसको हम यहाँ पे लिख लेंगे x plus one three x square minus eight x minus three. अब इसको सॉल्व कर लेंगे मिडिल टर्म फैक्टर से, कितना हो जाएगा एक्स प्लस वन, इसको हम लिख सकते हैं, ये देख रहे हैं मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा माइनस नाइन, तो इसको हम लिख सकते हैं minus nine x plus x, तो कितना हो जाएगा three x square minus nine x plus x minus three. इसमें से थ्री एक्स कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, पहला फैक्टर तो होगा x plus one, three x common लेंगे तो क्या बचेगा एक्स माइनस थ्री, फिर यहाँ कोई कॉमन नहीं है तो वन आएगा कॉमन, बचेगा एक्स माइनस थ्री, फिर ये दोनों में से कॉमन आएगा एक्स माइनस थ्री, तो फैक्टर हो जाएगा x plus one three x plus one x minus three. फिर इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तो आपका फैक्टर, तो आपका वैल्यू, फिर इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, x equal to minus one या x equal to minus one by three या एक्स इक्वल टू थ्री, तो आपका ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है two x minus y equal to five और three x plus two y equal to eleven का हल निकालना है, यानी इसका सॉल्यूशन फाइंड करना है। तो क्या करें, यहाँ पे टू वाई है, यहाँ पे वाई है, तो इसको क्या करें हम टू वाई बना लें, दोनों को ऐड करेंगे तो वाई वाई कैंसिल हो जाएगा। तो इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा फोर एक्स हो जाएगा minus two y equal to ten हो जाएगा। फिर इस इक्वेशन में ऐड करेंगे three x plus two y equal to eleven. तो जैसे ही ऐड करेंगे वाई का टर्म कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे एक्स को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, seven x equal to ten plus eleven twenty one. तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, सेवन से थ्री बार में कैंसिल होगा, एक्स इक्वल टू थ्री। अब एक्स का वैल्यू पुट करेंगे इस इक्वेशन में, यहाँ से वाई आ जाएगा two into three six minus y equal to five. तो यहाँ से वाई इक्वल टू क्या आ जाएगा, सिक्स माइनस फाइव यानी वन। तो आपका आंसर हो जाएगा x equal to three y equal to one. Next है चार दीवारी के रकबा का ज़ाब्ता है, यानी फोर वॉल्स के एरिया का हमें फॉर्मूला बताना है। तो यहाँ पे ध्यान से क्वेश्चन को कीजिएगा। यहाँ पे कह रहा है चार दीवारी का ही, यानी फोर वॉल्स ही लेने हमें। जैसे यहाँ पे हम फिगर बना रहे हैं, ये टॉप को और बॉटम को छोड़ देना है, इसको नहीं लेना है। सिर्फ हमें किसको लेना है, ये चार वॉल जो है, ये लेफ्ट है, ये राइट में, एक ये फ्रंट में है, एक बैक में है। अगर इसके लेंथ को हम एल माने, ब्रेथ को बी माने, हाइट को एच माने, इस वॉल का एरिया क्या हो जाएगा, एल इंटू एच। इसके सामने वाला वॉल भी सिमिलर है तो क्या हो जाएगा, two into L into H plus, फिर ये फ्रंट वाले वॉल को देखिए, इसका ब्रेथ है बी, हाइट एच है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, B into H. Similar area होगा बैक वाले वॉल का, तो क्या हो जाएगा, two into B into H. यहाँ से टू एच कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, two H L plus B हो जाएगा। ये आपका फॉर्मूला होगा फोर वॉल के एरिया का, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है टेन ज़ीरो डिग्री क्या होता है, ज़ीरो होता है। आपको याद नहीं है तो क्या करेंगे, टेन थीटा जानते हैं, साइन बाई कॉस होता है, तो sine zero degree by cos zero degree. Sine zero क्या होता है, ज़ीरो, कॉस ज़ीरो वन, तो ज़ीरो बाई वन क्या आ जाएगा, ज़ीरो। नेक्स्ट है नुकात यानी पॉइंट्स ए एंड बी को जोड़ने वाले ख़त यानी लाइन का ढाल निकालना है, यानी स्लोप निकालना है। दो पॉइंट है, ये ज्वाइन होकर एक लाइन बना रहा है, तो उस लाइन का हमें क्या निकालना है, स्लोप निकालना है। तो स्लोप फार्मूला से आप जानते होंगे, Y two minus y one यानी minus eight minus minus two two हो जाएगा by x two minus x one यानी four minus five minus one, तो ये कितना हो जाएगा minus six by minus one, minus से minus cancel, six by one क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट है limit x tends to three x cube minus twenty seven by x minus three का वैल्यू फाइंड करना है। तो लिमिट के केस में आपको क्या करना है, जो गिवन एक्सप्रेशन होगा उसको पहले आप सिंप्लीफाई करेंगे, फैक्टर करेंगे, उसके बाद लिमिट का वैल्यू पुट करेंगे। इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्स क्यूब माइनस थ्री का क्यूब, एक्स क्यूब माइनस थ्री का cube by x minus three, limit चल रहा है एक्स टेंड्स टू थ्री, फिर इसका हम फिर यहाँ पे फार्मूला यूज़ करेंगे एक्स क्यूब माइनस, फिर यहाँ पे फार्मूला यूज़ करेंगे, क्या हो जाएगा x minus three x square plus three into x plus three का स्क्वायर यानी नाइन बाई क्या है एक्स माइनस थ्री। अब यहाँ पे देख रहे हैं एक्स माइनस थ्री कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या x square plus three x plus nine. अब लिमिट पुट कर देंगे, जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे थ्री पुट करेंगे, थ्री का square nine, three into three nine plus nine यानी nine plus nine plus nine twenty seven आएगा, ऑप्शन ए होगा। अगर इसमें डायरेक्ट वैल्यू पुट कर देते हैं विदाउट फैक्टर आपका आंसर जीरो आता। तो पहले फैक्टर करना उसके बाद वैल्यू पुट करना। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम स्टॉप करते हैं, बाकी क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। And if any doubts regarding this questions then please comment your questions in the comment box. I try to reply your answer. Thanks for watching.